Coping with death, case of women. हम नाइजीरिया के कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहे थे, लेकिन बहुत सारी मुस्लिम सोसाइटीज़ में और नॉन मुस्लिम सोसाइटीज़ में औरतों का डेथ के हवाले से क्या रिश्ता बनता है, थोड़ी सी इसकी बात कर लेते हैं। एक तो विडोहुड है, जिसमें जब किसी फैमिली का हेड ऑफ फैमिली चला जाता है तो जो बेवगी का स्टेटस मिलता है, उसके इर्द गिर्द अब ये डेथ से रिलेटेड एक चीज़ है कि जब डेथ से निपटना हो और उसके जो नतीजा है, उसके जो नताइज आपकी ज़िंदगी पे असरअंदाज होते हैं किसी के जाने के, उनमें औरतों के केस में एक तो बेवगी का चीज़ है, विडोहुड। दूसरा है कि औरतों की डेथ के रिचुअल्स में क्या रोल है। इसमें कल्चरली, जैसे मैं पहले भी बात कर रही थी, हमारे यहाँ ट्रेडिशनल रोल और मॉडर्न, इन दोनों की मैं बात करूँगी। तो ट्रेडिशनली नाइजीरिया में, पाकिस्तान में, बहुत सी ट्रेडिशनल सोसाइटीज़ में the men would involve, get involved in the preparing of the body of the male and women would get involved in preparing the body of the female. जिस दिन ये ज़िंदगी किसी की ख़त्म होती है तो उसके बाद एहतरामन ले जाने के लिए ख़ातून को ख़ातून और मर्द को मर्द ही तैयार करते हैं। मॉडर्न वेस्टर्न में अब फ्यूनरल जो है वो घर का मामला नहीं रहा और उन कल्चर्स में जो है वो इसको एक सर्विस, फ्यूनरल सर्विस के हवाले कर दिया गया है। तो irrespective of gender, we have no idea who has prepared the body. और ये एक चीज़ है जिसमें आपको बहुत ज़्यादा फ़र्क अब मिलेगा वेस्टर्न और ईस्टर्न कल्चर में। यहाँ पे हमेशा घर के लोग ही उस चीज़ में शामिल होंगे, बड़ी प्रोटेक्शन, बड़े पर्दे के साथ, जिसको हम मैयत के दफनाने से पहले गुस्लाने का अमल कहते हैं। वेस्ट में इसको ऐसा नहीं किया जाता, लेकिन ईस्टर्न कल्चर्स में, जापान, चाइना, इसमें जो मौत की रस्म है उसमें औरत औरत के मामले में रोल अदा करती है और मर्द जो है वो मर्दों के मामले में करती है। दूसरा फिर ये कि क्या वो दफनाने के अमल में, कंधा देने के अमल में शामिल होते हैं। कंधा देने के अमल में तो अब भी औरतें शामिल नहीं होती, लेकिन कब्रिस्तान तक जाने में हमारी कल्चरल ट्रेडिशन हुई है। उसके बाद है इनहेरिटेंस का औरतों के मामले में। इनहेरिटेंस मर्द और औरत की फ़र्क है हमारे कल्चर में। वेस्टर्न ऐसी सोसाइटी जिनमें लॉ को बहुत अहमियत दी जाती है, वो उसमें जो लीगल एस्पेक्ट्स हैं वो अगर मौत से पहले एक वक्त मिल गया हो तो उसको कवर किया जा सकता है, लेकिन मौत के बाद जो कुछ भी होगा वो लॉ के हिसाब से डिसाइड होगा कि किसके विरसे में क्या जा रहा है और क्या कोई ऐसी वसीयत थी जिसके मुताबिक ये वारिसों के अलावा किसी और चीज़ के लिए वक्फ़ करना है। तो आम तौर पे हम वरासत की बात कर रहे होते हैं, लेकिन हम ये भूल जाते हैं कि वरासत का ताल्लुक जो है वो ज़िंदगी से नहीं मौत से है ज़्यादा। तो उसमें जो गुफ्तगू कल्चर्स में सुनने में आती है कि आप वेस्टर्न कल्चर में, नॉन रिलीजियस सोसाइटीज़ में आप वरासत में किसी को मुकम्मल तौर पे अलग भी कर सकते हैं अगर आपको अपनी ज़िंदगी में उस पर कोई एतराज़ हो, या आप उसको सारी चीज़ को डोनेट भी कर सकते हैं। इस्लाम में ऐसा नहीं है, तो तमाम मुस्लिम ममालिक में शरअन ही वरासत की तकसीम होती है। और डेथ के मामले में औरत और मर्द के एक्सप्रेशन में क्या फ़र्क है, क्योंकि अब हम ये औरतों के उसमें चल रहे हैं। फ़र्क ये है कि जो ग्रीफ का एक्सप्रेशन है, जो एक्सपीरियंस है ग्रीफ का, that may be similar. It has been a research कि women express their grief more as if they have been hit by something, जैसे उनको कोई चीज़ लगी हो आके, and men express it more by as if there is a burden on their shoulders, जो उनके ऊपर नाजिल हुआ है। तो जब ये स्टडी रिसर्च की गई और उसमें पूछा गया तो इस तरह के एक्सप्रेशन जो है वो सामने आए। पर्सनैलिटी वेरिएबल्स जो है, मसलन आप कितने शुक्रगुजार हैं, आप कितना सब्र रखते हैं, आप में ओपननेस कैसी है, आप नर्वस कितने हैं, कम हैं, ज़्यादा हैं, आप कितने कॉन्शियंशियस हैं, यानी आप बहुत ज़्यादा चीज़ें स्ट्रक्चर्ड, रेगुलरिटी से, पंक्चुअलिटी से करते हैं, आप अपनी ड्यूटी को बहुत सख्ती से लेते हैं और ड्यूटी को अदा करना जानते हैं। इस तरह के जो पर्सनैलिटी वेरिएबल्स हैं जिन्हें हम फाइव मॉडल ऑफ पर्सनैलिटी कहते हैं, और उसके अलावा जो हमारी करेक्टर के ट्रेट्स होते हैं, सब्र, शुक्र, इमोशनल इंटेलिजेंस वगैरह, बहादुरी, ये अक्लमंदी, दानिशमंदी, ये सब जो है इनका भी एक रोल होता है, इनका भी एक अमल होता है इसमें। इसके अंदर एक अमल दखल इसलिए नज़र आता है कि ये चीज़ें आपके अंदर एक तफक्कुर, तहम्मुल और एक ग्रोथ का अमल पैदा करती हैं मौत से इनकाउंटर के नतीजे में। चाहे कोई अपनी मौत का इंतज़ार कर रहा हो, जो कि हमने वो भी देखा हुआ है कि कुछ लोग बदल जाते हैं जब वो कैंसर के आखिरी स्टेज पे हैं, तो मैंने देखा कि उनमें एक नरमी आ गई, और लेकिन कुछ लोगों को मैंने आखिरी वक्त तक उसी बुरे मिजाज में देखा जैसा वो ज़िंदगी में थे। तो ये आपकी पर्सनैलिटी किस तरह मौत से जाने में या किसी की मौत से आप पे अमर आपके ऊपर असर अंदाज़ होती है, इसका शख्सियत से ताल्लुक़ है, कुछ जेंडर से भी है, और फिर ये कि डेथ है कैसे, हो कैसे रही है, सडन हुई है या सडन नहीं है, और सोशल सपोर्ट की जो अवेलेबिलिटी है वो कैसी है, और फिर आपका जो रिलीजियस बिलीफ है वो ग्रीफ के जो आउटकम है उसको डिटरमिन करेगा, वो उसको असरअंदाज होगा। क्या क्या कुछ, पर्सनैलिटी, जेंडर, रिलीजियस बिलीफ्स और सोशल सपोर्ट, ये चारों चीज़ें जो हैं मौत के नतीजे में आप जज्बाती तौर पे, नफ्सियाती तौर पे किस चीज़ से गुज़र रहे हैं और उसमें मुख्तलिफ़ कल्चर्स जो हैं वो इसके ऊपर इस प्रोसेस को किस तरह देखते हैं, वो ग्रीफ का जो आउटकम है तमाम कल्चर्स में ये रिसर्च देखी जा सकती है और इसकी ऑब्जर्वेशन है कि आपकी शख्सियत, आपके रिलीजियस बिलीफ्स, आपका जेंडर और सोशल सपोर्ट, ये ग्रीफ के आउटकम को डिटरमिन करता है।